Hello and welcome friends, Tally Prime सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की एड़ियो Tally Prime की है और Tally Prime में Sys Tax की बात करेंगे GST अगर सब कुछ हम पहले ही सीख चुके हैं और आज हम बात करेंगे Sys Tax की ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले Voucher Entry पास करते हैं तो यहां Voucher में चलते हैं और यहां से आ जाते हैं Purchase Voucher में अपना इंट्रेस करके यहां पर हमें क्या Purchase करना है यहां पर सबोच की जिस सिगरेट Purchase करना है Financial Year दिखा देता हूँ यहां पर देखिए 1,4 2020 से 31,3 2021 तक का Financial Year है तो यहां पर मैं Date Change कर देता हूँ यहां पर कर देता हूँ 1,7 2020 तो यह Date हमने कर दिया और अब यहां पर हमें क्या करना है हमें यहां पर Creditor Party का नाम देना है तो यह हमारी creditor party है कुंदन सी, यह हमने नाम दे दिया, interface किया और interface करने के बाद नीचे आ जाएगी, जैसे ही नीचे आएंगे तो यहाँ पर purchase account आ जाएगा, आपको GSTIN फिल करना है तो वो भी fill कर सकते हैं, अगर आपने बनवा रखा है, फिल करना है तो फिल करिए, कोई दि stack, tobacco products वेगरा पर लगता है, इस वज़ा से है, cigarette मैं बना रहा हूँ, interface करते हैं, और यहाँ पर मैं packet कर देता हूँ, यह packet हो गया, और interface करता हूँ, यहाँ पर set alter GST detail को yes कर देता हूँ, GST को पहले से on कर रखा है मैंने, और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, like tobacco product, तो यहाँ प यहाँ ने डाल दिया tobacco product, और interface किया, यहाँ पर इसका hsn code आप डाल सकते हैं, और interface करेंगे, यहाँ पर on value रखेंगे, यहाँ पर देखी यह taxable आ रहा है, तो यहाँ पर आप taxable कर लिजिए, ठीक है, यह taxable करके interface कीजिए, यहाँ पर आपको तमाम चीज़े दिखाई पड़ maximum, यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, 18% दे देता हूँ, ठीक है, एंटरपेस किया, एंटरपेस किया, एंटरपेस किया, एंटरपेस किया, एंटरपेस किया, और इसे accept करा लिया, तो यह हमारा cigarette बन गया एक product, और फिर यहाँ पर अगर 100 packet cigarette की purchase करते हैं, और एक packet की कीमत 30 लगाएंगे, तो SGST यहाँ पर लग जाएगा, फिर हम says tax लगाएंगे, तो says का laser हमने लेव रहा है, तो यहाँ पर says करता हूँ, एंटरपेस करेंगे, एंटरपेस करेंगे, यह जाएगा duties and taxes में, यहाँ पर आपको duties and taxes कर लेना है, ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते है ठीक है, और यहाँ पर normal rounding करके, यहाँ पर 3 करके, एंटरपेस करके, और इसे accept करा लीजिए, तो यहाँ पर देख सकते हैं, कि 420 रुपे, 420 रुपे, यह आपका CGST और SGST लगा हुआ है, इस पर says, और says जो लगा हुआ है, 540 रुपे लगा हुआ है, अब इसको accept करा लीजि इसका print कुछ इस तरीके से, आपको आई बटन यहाँ से प्रेस कर लीजिएगा, तो यह देख सकते हैं, यह कुछ इस तरीके से, आपको यह print शो हो जाएगा, इसमें क्या कितना लगा हुआ है, सारी detail दी हुई है, इसको मैंने activate कर रखा है, उमीद करते हूँ, यह sales वाली व वीडियो अच्छी लगे, तो आप इसे share कर सकते हैं, thank you for watching this video.